Hello student, welcome back to my channel Samrat Academy. Student, यह वीडियो क्लास टेंथ हिंदी के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मेरे प्यारे बच्चों, जितने बच्चे 22 फरवरी को हिंदी का पेपर देने वाले हो तो वीडियो जरूर देख के जाना, क्योंकि ये पेपर आप लोगों को 22 फरवरी को 100% देखने को मिलेगा। पेपर का समय रहेगा तीन घंटे पंद्रह मिनट में पेपर आप लोगों को सॉल्व करना होगा। मेरे प्यारे बच्चों, मेरी गारंटी है कि 22 फरवरी को आप लोगों को ये पेपर देखने को मिलेगा और आप भी 100 में पंचानवे परसेंट लेकर आओगे इस पेपर को सॉल्व करने के। इक्कीस फरवरी को अगर आधी रात को भी अगर पेपर आप देख रहे हो मेरे प्यारे बच्चों, तो जरूर पूरा का पूरा देख के जाना इस पेपर, क्योंकि 22 फरवरी को आप लोगों को बहुत बड़ी खुशखबरी मिलेगी। जैसे आप एग्जाम हॉल में बैठोगे तो ये पेपर देखने को मिलेगा। और इस वीडियो में मैं पूरा का पूरा सोल्यूशन इस पेपर का कराने वाला हूं, तो वीडियो को पूरा देखना और चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करके देखना मेरे प्यारे बच्चों। और यह पेपर कितने नंबर का मेरे प्यारे बच्चों, सत्तर नंबर का हिंदी का पेपर है और इसे हल करने के लिए आपके पास समय रहेंगे तीन घंटे पंद्रह मिनट का समय दिया जाएगा। ठीक है, यहाँ पे कुछ निर्देश बोला गया है मेरे प्यारे बच्चों, जो कि मैं आप लोगों को पढ़ूंगा और एक एक पॉइंट आप लोगों को समझाते हुए चलूंगा, क्योंकि ये पेपर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। कह रहा है कि प्रारंभ के पंद्रह मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित है, मतलब पंद्रह मिनट में इस पेपर को पढ़ोगे और तीन घंटे में इस पेपर को सॉल्व करोगे। दूसरी बात यह कह रहा है कि प्रश्न पत्र दो खंडों में विभाजित है, एक तो खंड अ में, दूसरा खंड ब में विभाजित है। यह पेपर दो खंडों में है। तीसरा पॉइंट है कि प्रश्न पत्र के खंड अ में बहुविकल्पीय प्रश्न है, जिसमें सही विकल्प का चयन करके ओ एम आर शीट पर नीले अथवा काले बॉल पॉइंट पेन से सही विकल्प वाले गोले को पूर्ण रूप से काला करें। कह रहा है कि खंड अ में बीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएगा, जिनका उत्तर आपको कहां पे देना होगा, ओ एम आर शीट पे देना होगा। या तो नीले पेन से रंगिए या तो काले पेन से रंगिए, लेकिन पेन जो होना चाहिए आपका बाल पॉइंट पेन होना चाहिए, जेल वाला पेन नहीं होना चाहिए। इसके बाद क्या बोला है कि खंड अ में बहुविकल्पीय प्रश्न हेतु प्रत्येक प्रश्न के लिए एक अंक निर्धारित है, मतलब एक बहुविकल्पीय प्रश्न कितने नंबर का रहेगा, एक नंबर का। अगर ओवरऑल अगर हम बात करें तो बीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बीस नंबर का पूछा जाएगा। इसके बाद क्या बोला है कि ओ एम आर शीट पर उत्तर अंकित किए जाने के पश्चात उठे काटे नहीं तथा इरेजर, व्हाइटनर आदि का प्रयोग न करें। कह रहा है कि एक बार अगर ओ एम आर शीट पे अगर ऑप्शन ए मान लीजिए रंग दिया तो न तो इसे काटना है न तो इरेजर द्वारा इसे मिटाना है, जो आप एक बार रंग दिए उसे रंग दिए। इसके बाद बोला कि प्रत्येक प्रश्न के सम्मुख उनके निर्धारित अंक दिए गए, मतलब हर एक प्रश्न के आगे बताया गया कि प्रश्न कितने नंबर का है मेरे प्यारे बच्चों। ठीक है, चलिए देखिए पेपर स्टार्ट होता है यहां से। बहुविकल्पीय प्रश्न मेरे प्यारे बच्चों खंड अ और खंड में बीस नंबर के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ठीक है, चलिए पहले एक एक क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करते हैं। देखिए पहला प्रश्न क्या बोला है कि बाबू गुलाब राय किस युग के लेखक है। मैं डायरेक्ट आप लोगों को आंसर बताते चलूंगा, चारों ऑप्शन नहीं पढ़ूंगा क्योंकि समय गंवाना नहीं है, जितना जल्दी बता दूंगा उतना जल्दी आप इसको याद कर पाओगे। बाबू गुलाब राय किस युग के लेखक है मेरे प्यारे बच्चों, तो वो शुक्ल युग के लेखक है। सी वाला ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। दूसरा प्रश्न की अगर हम बात करें तो चिंतामणि किस विधा की रचना है मेरे प्यारे बच्चों, तो वो तो आपकी निबंध विधा की रचना है। पहला वाला ऑप्शन जो है बिल्कुल राइट आंसर होगा। आगे अगर हम बढ़े तीसरा प्रश्न, तो गबन किसकी रचना है, तो गबन मेरे प्यारे बच्चों मुंशी प्रेमचंद्र जी की रचना है। ए वाला ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर होगा, मुंशी प्रेमचंद्र।
चौथा चौथा प्रश्न देखिए, शुक्ल युग की समय अवधि। तो शुक्ल युग की समय अवधि जो होता है मेरे प्यारे बच्चों, उन्नीस सौ उन्नीस से लेकर उन्नीस सौ उनतीस तक मानी जाती है। बी वाला ऑप्शन जो है बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। पांचवा प्रश्न, नीड़ का निर्माण फिर किसकी विधा की रचना है? तो नीड का निर्माण फिर किस विधा की रचना है मेरे प्यारे बच्चों? तो, तो आत्मकथा विधा की रचना है। बी वाला ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। प्रश्न नंबर सिक्स, प्रिय प्रवास किस युग की रचना है मेरे प्यारे बच्चों? उसका ऑप्शन पीछे दिया हुआ है और इसका राइट आंसर मेरे प्यारे बच्चों ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा द्विवेदी युग, ए वाला ऑप्शन। इसके बाद देखिए सातवां प्रश्न है कि मधुशाला किसकी रचना है? तो मधुशाला मेरे प्यारे बच्चों इन चारों ऑप्शन में से जो रचना है वो हरिवंश राय बच्चन जी की है, इसलिए सी वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। आठवां प्रश्न देख लीजिए, भारत भारती किसकी रचना है? तो भारत भारती जो रचना है मेरे प्यारे बच्चों वो तो आपकी मैथिली शरण गुप्त जी की रचना है। बी वाला ऑप्शन जो है बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। प्रश्न नंबर नाइन, आधुनिक काल कब से कब तक है? तो आधुनिक काल कब से कब तक है मेरे प्यारे बच्चों, उसकी समय अवधि कितनी मानी जाती है? तो सन अठारह सौ तिरालीस ईस्वी से लेकर अब तक जो है वो आधुनिक काल की काल अवधि मानी जाती है। प्रश्न नंबर दसवां देखिए, मतिराम किस युग के कवि हैं? तो मतिराम किस युग के कवि हैं मेरे प्यारे बच्चों? तो वो आपके रीति काल युग के कवि हैं, इसलिए डी वाला ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। एक भी प्रश्न छोड़ के मत आइएगा एग्जाम में, पूरा का पूरा करके आइएगा, ठीक है। प्रश्न नंबर ग्यारह देखिए क्या है, हास्य रस का अस्थायी भाव। तो हास्य रस का अस्थायी भाव हास्य होता है, सी वाला ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर होगा। बारहवां प्रश्न देखिए क्या है, सोहत ओढ़े पीत पट श्याम सलोने गात, मन नीलमणि सेल पर आतप प्रयोग प्रकाश। करा कि उपयुक्त पंक्तियों में कौन सा अलंकार है मेरे प्यारे बच्चों? तो इस पंक्ति की अगर बात करें इसमें अलंकार जो है वो उत्प्रेक्षा अलंकार का प्रयोग किया गया है, इसलिए बी वाला ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर होगा। तेरहवां प्रश्न, रोला छंद में कुल कितने चरण होते हैं? तो रोला छंद में तो आपको भी मालूम है कितने चरण होते हैं मेरे प्यारे बच्चों, चार चरण होते हैं। सी वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखिए, आकर्षण शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग किया गया है? तो आकर्षण शब्द में किस उपसर्ग का था? आदनकर्षण, ठीक है, तो आ का प्रयोग किया गया होगा, डी वाला ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। इसके बाद पंद्रहवां प्रश्न देखिए, रचना के आधार पर वाक्य के कितने भेद हैं? तो रचना के आधार पर वाक्य, वाक्य के कितने भेद हैं मेरे प्यारे बच्चों? तीन भेद हैं। डी वाला ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर होगा। प्रश्न नंबर सोलह, पीताम्बर में कौन सा समास है? तो पीताम्बर में मेरे प्यारे बच्चों जो है वो समास बहुव्रीहि समास है, सी वाला ऑप्शन। सत्रहवां है, आंसू का तत्सम रूप है। तो आंसू का तत्सम रूप जो कि ऑप्शन पीछे दिया हुआ है, तो आंसू का तत्सम रूप अछु होता है, ए वाला ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर होगा। वहीं बात करें प्रश्न नंबर अट्ठारह को, तो कृतवाच्य में किसकी प्रधानता होती है मेरे प्यारे बच्चों? तो वो होती है कर्ता की प्रधानता, ए वाला ऑप्शन को आप रंग के आइएगा। प्रश्न नंबर उन्नीस देखिए, ताभ्य शब्द में वचन एवं विभक्ति है, तो ताभ्य शब्द में वचन एवं विभक्ति जो है मेरे प्यारे बच्चों वो है आपका चतुर्थी विभक्ति बहुवचन है। डी वाला ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर होगा। और लास्ट प्रश्न बीसवां देखिए, निम्नलिखित में से सर्वनाम, तो इन चारों में से सर्वनाम कौन है? तो वह, तो वह जो है सर्वनाम है। अब मेरे प्यारे बच्चों यहाँ तो बीस नंबर आप लोगों के क्या हो गए, कंप्लीट हो गए, जो कि था यहाँ पे खंड अ। अब वर्णनात्मक प्रश्न स्टार्ट होगा खंड ब, जो कि पचास नंबर करेंगे। देखो खंड ब वर्णनात्मक प्रश्न पचास नंबर के, और यहाँ प्रश्न स्टार्ट होता है मेरे प्यारे बच्चों इक्कीसवां प्रश्न। बोला है कि निम्नलिखित गद्यांश पर आधारित तीन प्रश्नों के उत्तर दीजिए। कितने नंबर के हैं? छह नंबर के हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले छह नंबर के आपके गद्यांश आएंगे, कैसे सॉल्व करना मैं पूरा सोल्यूशन आपको बताऊंगा, ये भी प्रश्न छोड़ूंगा नहीं आप लोगों को, ठीक है। देखिए कैसे करेंगे, देखिए क्या है पहला वाला कि यह कोई बात नहीं कि एक स्वभाव और रुचि के लोगों में मित्रता हो सकती है। समाज में विभिन्नता देखकर लोग एक दूसरे की ओर आकर्षित होते हैं। जो गुण हमें नहीं है, हम चाहते हैं कि कोई ऐसा मित्र मिले जिसमें वे गुण हों। चिंताशील मनुष्य प्रफुल्लित चित्त का साथ ढूंढता है और निर्बल बलि का, अधीर उत्साही का और उच्च आकांक्षा वाला चंद्रगुप्त युक्ति और उपाय के लिए चाणक्य का मुंह ताकता था। नीति विशारद अकबर मन बहलाने के लिए बीरबल की ओर देखता था। अब ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसके नीचे तीन प्रश्न है। पहला, उपयुक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए। दूसरा, गद्यांश के रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। तीसरा, लेखक के अनुसार समाज में विभिन्नता देखकर लोग एक दूसरे की ओर क्यों आकर्षित होते हैं। तो पहले इसका उत्तर मैं आपको पूरा बताता हूँ। देखिए सबसे पहला हम लोग देखेंगे, पहला मैं बोला था संदर्भ, तो संदर्भ देखिए कैसे लिखेंगे कि प्रस्तुत गद्य अवतरण आचार्य रामचंद्र शुक्ल द्वारा लिखित एवं हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के गद्य खंड में संकलित मित्रता नामक निबंध से अवतरित है। यह आप लोगों का है क्या मेरे प्यारे बच्चों संदर्भ। इसके बाद दूसरा है कि गद्यांश के रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए, मतलब जहां तक अंडरलाइन किया गया है कि यह कोई बात नहीं है कि एक ही स्वभाव और रुचि के लोगों में मित्रता हो सकती है, समाज में विभिन्नता देखकर लोग एक दूसरे की ओर आकर्षित होते हैं। इसका हमें व्याख्या बताना है, तो देखिए व्याख्या किस प्रकार लिखेंगे। देखिए दूसरा हेडिंग डालेंगे रेखांकित अंश की व्याख्या, और लिखेंगे कि शुक्ल जी कहते हैं कि दो व्यक्तियों में मित्रता होने के लिए आवश्यक नहीं है कि उनके स्वभाव एक जैसे हों और उनकी जो रुचियां हैं ना समान हो। भिन्न स्वभाव के लोगों में भी मित्रता हो सकती है। समाज में व्याप्त विभिन्नता को देखकर निर्धन धनी की ओर, निर्बल शक्तिशाली की ओर तथा विनीत नम्र व गंभीर व्यक्ति उत्साही की ओर आकर्षित होते हैं, जिससे कि उन्हें विपरीत समय में उचित प्रेरणा मिल सके। यह है रेखांकित अंश की व्याख्या। एक प्रश्न और है यहाँ पे कि लेखक के अनुसार समाज में विभिन्नता देखकर लोग एक दूसरे की ओर क्यों आकर्षित होते हैं, तो इसका भी उत्तर लिखना पड़ेगा आपको, तभी दो नंबर और आपको दिए जाएंगे। तो तीसरा फिर लिखिएगा कि विभिन्नता को देखकर व्यक्ति एक दूसरे की ओर आकर्षित होते हैं। आशय यह है कि व्यक्ति में जो गुण नहीं होते हैं उन्हें जब वो दूसरे व्यक्तियों में देखता है तो उसकी ओर आकर्षित होता है, जैसे चंद्रगुप्त अपने विद्वान मंत्री चाणक्य की ओर तथा अकबर मनोरंजन के लिए बीरबल की ओर। यह है पूरा का पूरा आंसर, तब जाके आपको छह नंबर मिलेगा। हाँ, अगर ये प्रश्न नहीं करना आप चाहते हैं तो अथवा करके एक प्रश्न और दिया हुआ है मेरे प्यारे बच्चों। वो प्रश्न क्या है कि हे भगवान, तब के लिए विपत के लिए इतना आयोजन, परम पिता की इच्छा के विरुद्ध इतना साहस, पिताजी क्या भीख न मिलेगी? क्या कोई हिंदू भूपृष्ठ पर न बचा रह जाएगा जो ब्राह्मण को दो मुट्ठी अन्न दे सके? यह संभव है, फेर दीजिए पिताजी मैं कांप रही हूँ, इसकी चमक आंखों को अंधा बना रही है। तो अगर ये नहीं करना चाहते हैं तो आप ये कर सकते हैं, इसका भी सोल्यूशन बता देता हूं मैं। उपयुक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए, तो पहले संदर्भ देख लेते हैं। अब आप कमन एग्जाम में जो भी करना चाहते हो, तो अथवा करके देखिए, पहला आप संदर्भ हेडिंग डालिएगा, लिखिएगा प्रस्तुत गद्य अवतरण जयशंकर प्रसाद द्वारा लिखित हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के गद्यखंड में संकलित ममता नामक निबंध से अवतरित है। यह है संदर्भ। इसके बाद क्या बोला है दूसरा प्रश्न है कि गद्यांश के रेखांकित अंश की भाव स्पष्ट कीजिए, मतलब जहां तक अंडरलाइन किया गया है कि परम पिता की इच्छा के विरुद्ध इतना साहस, पिताजी क्या भीख न मिलेगी, क्या कोई हिंदू भूपृष्ठ पर न बचा रह जाएगा, इसका हमें व्याख्या बताना है। ठीक है, तो देखिए व्याख्या दूसरा, यहाँ पे आप हेडिंग जरूर डाल लीजिएगा, मैंने डाला नहीं, आप जरूर हेडिंग डालिएगा रेखांकित अंश की व्याख्या। इसके बाद लिखना प्रारंभ कीजिएगा कि यह जानना आवश्यक है कि हम ईश्वर की इच्छा के बिना कुछ नहीं कर सकते हैं। यदि हमारे भाग्य में मुसीबत लिखी है तो हम उसे स्वर्ण आभूषणों के संचय से नहीं टाल सकते। यदि ईश्वर की इच्छा की विपत्ति आती भी है तो हमें उसका सम्मान करने के सम्मान करने के लिए तैयार रहना चाहिए। पिताजी मंत्रित्व न रहने पर क्या हमें भीख भी न मिलेगी जिससे हम अपना पेट भर सकेंगे? इस रिश्वत से कहीं अच्छा भीख मांगना होगा। ममता आगे कहती है कि क्या इस पृथ्वी पर उस समय कोई हिंदू न शेष रहेगा? यह है उसका व्याख्या। इसके नीचे एक प्रश्न और है जो कि दो नंबर का है कि ममता द्वारा किस कार्य को ईश्वर की इच्छा के विरुद्ध बताया गया है। ठीक है, तो इसका उत्तर आप लिखेंगे यहाँ पे। देखिए दूसरा कि अपने पिता के द्वारा शेरशाह से उत्कोच के रूप में लिया गया सुवर्ण के सिक्के, उत्कोच मतलब घूस होता है, घूस के रूप में लिया गया सुवर्ण मतलब सोने के सिक्के ममता को परम पिता के इच्छा के विरुद्ध लगा। अब जाके आप लोगों को मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पे कितने नंबर दिए जाएंगे, दो नंबर यहाँ पे भी आपको दे दिए जाएंगे। तो मैंने पहला प्रश्न आप लोगों को बता दिया, चाहे आप ये वाला कीजिए या अथवा करके ये वाला कीजिए। पहला प्रश्न कंप्लीट हो गया। इसके बाद दूसरा प्रश्न स्टार्ट होगा यहाँ पे, और दूसरा प्रश्न यह है कि दिए गए पद्यांश पर आधारित तीन प्रश्नों के उत्तर दीजिए। अब पद्यांश आ गया और ये भी कितने नंबर का आता है, छह नंबर का। देखो दिया है कि नहीं, छह नंबर के लिए उसने बोला है। कौन सा है, तो पहला है चरण कमल बंदो अरिराई जाकी कृपया पंगु गिरी हो।
इसके नीचे मतलब और दिया है, इस साइड है, लहो तक हुआ था। इसके बाद है कि मैं बड़ा कर दूं ताकि दिखे आपको। इसके बाद है अंधे को सब कुछ दर्शाई, बहिरे सुने गूंग पुनि बोले, रंक चले सिर छत्र धराई, सूर सूरदास स्वामी करुणा में बार बार बंधु होती ही पाई। यह है। इसके नीचे तीन प्रश्न है। पहला, उपयुक्त पद्यांश का संदर्भ लिखिए। दूसरा क्या है, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। तीसरा क्या है, उपयुक्त पंक्तियों में कौन सा अलंकार है। ठीक है, चलिए इन तीनों का उत्तर मैं आप लोगों को बताता हूं। सबसे पहले तो हम लोग देखेंगे पद्यांश का संदर्भ। तो चलो देखते हैं संदर्भ। चलो नोट करो, छोटा कर दूं ताकि दिखे आप लोगों को, अब दिख रहा होगा पूरा। पहले क्या लिखेंगे, संदर्भ। देखो दूसरा का संदर्भ पहला, यह पद श्री सूरदास द्वारा रचित सूर सागर नामक ग्रंथ से हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के काव्य खंड में संकलित पद शीर्षक से क्या है, उद्धृत है। इसमें क्या होता है कि प्रसंग भी लिखा जाता है। जितने पद्यांश आते हैं तो पद्यांश में हम लोग प्रसंग भी लिखते हैं। प्रसंग में लिखोगे कि इस पद में भक्त कवि सूरदास जी ने श्री कृष्ण की महिमा का वर्णन करते हुए उनके चरणों की वंदना की है। अब जाके रेखांकित अंश की व्याख्या करोगे तो रेखांकित अंश कहाँ तक है, यहाँ तक। बहिरो सुने गुंग पुनी बोले, रंक चले सिर छत्र धराई। बस इतना ही लाइन का हमें व्याख्या करना है। तो चलो करते हैं इतना ही लाइन का सिर्फ व्याख्या। तो हेडिंग डालो यहाँ पे रेखांकित अंश की व्याख्या और लिखोगे इन चरणों के अनोखे प्रभाव के कारण बहरा व्यक्ति सुनने लगता है और गूंगा पुनः बोलने लगता है। किसी दरिद्र व्यक्ति पर श्री कृष्ण के चरणों की कृपा हो जाने पर वह राजा बनकर अपने सिर पर राज छत्र धारण कर लेता है। ठीक है, चलिए यहाँ तक नोट कर लेना, स्क्रीनशॉट ले लो या नोट कर लो, वीडियो को डाउनलोड कर लो। इसके बाद उपयुक्त पंक्ति में कौन सा अलंकार है, मतलब कौन सा अलंकार इस पंक्ति में उपयोग किया गया है, तो आप लिखोगे देखो तीसरा का अनुप्रास अलंकार का प्रयोग किया गया मेरे प्यारे बच्चों। ठीक है, इसके बाद देखो ये भी हमने आप लोगों को अच्छे से बता दिया। अब देखो अथवा करके एक और दिया, अगर ये नहीं कर पाते हो तो अथवा करके एक और ऑप्शन दिया है, उसको आप कर डालना। कौन सा है, पहले स्क्रीनशॉट ले लो, इसको नोट कर लो कि सुनी सुंदर बहन सुधारस साने सयानी है जानकी जानी वाली, तिरछे करे नैन तिने समुझाई कछु मुस्काई चली। तुलसी ते ही अवसर से ही रावे अवलोकती लोचन लाहू अली, अनुराग तलाक में भानु उदय बिगसी मनु मंजुल कंज कली। ठीक है, यह पद्यांश, इसमें तीन प्रश्न है। उपयुक्त पद्यांश का पहले संदर्भ लिखना है, रेखांकित अंश की व्याख्या करना है, तीसरा है अनुराग तड़ाग तथा मनु मंजुल कंज कली में कौन सा अलंकार है। ठीक है, चलिए तीनों का हम आप लोगों को उत्तर बताएंगे। सबसे पहले हम लोग देखेंगे संदर्भ, इस पद्यांश का हम लोग देखेंगे संदर्भ। चलिए देखते हैं, मैं थोड़ा छोटा करता हूं ताकि आपको पूरा दिखे। देखो अथवा था ना, तो यहाँ पे हेडिंग डालोगे अथवा, अथवा में पहला हम लोग कर रहे हैं संदर्भ।
यह पद श्री गोस्वामी तुलसीदास द्वारा रचित कवितावली से हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के काव्य खंड में संकलित वनपथ शीर्षक से अवतरित है। मतलब वनपथ शीर्षक से अवतरित है, कवितावली चैप्टर से लिया गया है और इसके जो रचयिता हैं वो हैं गोस्वामी तुलसीदास जी। ठीक है, यह था संदर्भ। इसके बाद यहाँ पे प्रश्न में है रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। कहाँ तक रेखांकित किया है? अनुराग तड़ाग में भानु उदय विगसी मनु मंजुल कंज कली, इसका हमें व्याख्या करना है। तो चलो देखते हैं व्याख्या किस प्रकार करोगे। तो व्याख्या में लिखोगे यहाँ पे, चलो व्याख्या के पहले प्रसंग भी आता है तो प्रसंग लिख लो। इन पंक्तियों में ग्राम वधुओं के प्रश्न का उत्तर देती हुई सीता जी ने अपने हाव भाव से ही राम के विषय में सब कुछ बता देती हैं। इसके बाद रेखांकित अंश की व्याख्या लिखेंगे कि तुलसीदास जी कहते हैं कि सीता जी के संकेत को समझकर सभी सखियां राम के सौंदर्य को एकटक देखती हुई अपनी नेत्रों का लाभ प्राप्त करने लगी। उस समय ऐसा प्रतीत हो रहा था मानो प्रेम के सरोवर में राम रूपी सूर्य सूर्य का उदय हो गया हो और ग्राम वधुओं के नेत्र रूपी कमल की सुंदर कलियां खिल गई हो। यहाँ तक बस। इसके बाद आगे हम बढ़े तो तीसरा प्रश्न है कि अनुराग तड़ाग तथा मनुमंजुल कंज कली में कौन सा अलंकार है? तो इसमें हम लोग लिखेंगे कि अनुराग तड़ाग में भानु उदय विकसी मनुमंजुल कंज कली में रूपक अलंकार है, उत्प्रेक्षा अलंकार है और अनुप्रास अलंकार का प्रयोग किया गया है। तीन अलंकारों का प्रयोग किया गया है बस। अब आइए क्वेश्चन नंबर तीसरा की तरफ। ठीक है, क्वेश्चन नंबर तीसरा मेरे प्यारे बच्चों यह है कि दिए गए संस्कृत गद्यांश में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कीजिए और पांच नंबर के लिए, ठीक है, पूछा जाएगा। तो देखो ये संस्कृत का आप गद्यांश दिया है, क्या है इसको पहले आप लोग स्क्रीनशॉट ले लो। देखो यही है, ऐसा नगरी भारतीय संस्कृति भाषा केंद्र मस्ती, इसको बढ़िया से पढ़ लो, यहाँ से लेकर यहाँ तक है, यहाँ तक यह पहला है। इसके बाद हम लोग अथवा वाला भी देखेंगे, दोनों में इसको ये कहीं करना है, लेकिन मैं दोनों का सोल्यूशन बताऊंगा। तो आपको इतना दिख रहा होगा ना, आप स्क्रीनशॉट जल्दी से आप ले लो। इसके बाद मैं इसका आप सोल्यूशन आप लोगों को बताता हूँ। स्क्रीनशॉट आपने ले लिया, अब उत्तर में लिखो। यहाँ पे देखो उत्तर क्या है, तीसरा। देखो तीसरा का उत्तर पहले हम लोग इसका संदर्भ लिखा जाता है। संदर्भ लिखेंगे कि प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड में वाराणसी पाठ से उद्धृत, मतलब वाराणसी चैप्टर से वो लिया गया है। इसके बाद प्रसंग भी लिखा जाता है कि इस गद्यांश में वाराणसी की ऐतिहासिकता तथा अवस्थिति के विषय में बताया गया है। इसके बाद अनुवाद उसका हम लोग लिखेंगे। यह नगरी भारतीय संस्कृति और संस्कृत भाषा की केंद्र स्थली है। यहीं से संस्कृत साहित्य और संस्कृत का प्रकाश सभी जगह फैला है। मुगल युवराज दारा शिकोह ने यहाँ आकर भारतीय दर्शन शास्त्रों का अध्ययन किया था।
और वह उनके ज्ञान से इतना प्रभावित हुआ था कि उसने उपनिषदों का अनुवाद फारसी भाषा में कराया। देखो ये भी हमने बता दिया आप लोगों को। इसके बाद अथवा करके एक और दिया था, ये वाला देखो, मानव जीवन से यहाँ तक है, इसको मेरे प्यारे बच्चों अच्छे से नोट कर लो, यहाँ तक है पूरा, मैं यहाँ घेरा बना दिया। मानव जीवन से संस्करण संस्कृति, इसको आप अच्छे से दिख रहा है ना आप लोगों को, आराम से रुक कर क्वालिटी बढ़ा दिया करो, क्योंकि ये जो मॉडल पेपर लॉन्च किया है सरकार ने बहुत छोटे छोटे में लिख कर किया है, तो आपको दिख नहीं रहा होगा, तो इसलिए क्वालिटी 480 पे कर लो या इसको डाउनलोड कर लो अच्छी क्वालिटी में, फिर दिखेगा आपको, फिर अच्छे से इसको नोट कर लेना। हो गया ना ये तीसरा का अथवा आपने नोट कर लिया, इसका चलिए आंसर हम लोग देखते हैं। तो देखो यहाँ पे पहले हेडिंग डालोगे अथवा और फिर इसका संदर्भ लिखोगे, ठीक है। संदर्भ में क्या लिखोगे कि प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड में भारतीय संस्कृति नामक पाठ से उद्धृत है, और इसमें भी प्रसंग लिखा जाता है। देखो प्रसंग हेडिंग डाल के लिखोगे कि इसमें भारतीय संस्कृति के स्वरूप और महत्व पर प्रकाश डाला गया है। फिर जाके अनुवाद हेडिंग डालोगे, लिखोगे कि मानव जीवन का संवारना, ठीक है, संस्कृति है। हमारे पूर्वजों ने मानव जीवन को शुद्ध करने के लिए महान प्रयत्न किए। उन्होंने हमारे जीवन के संस्कारों के लिए जिन आचारों और विचारों को दिखाया वह सब हमारी क्या है, संस्कृति है। क्लियर है? चलिए यहाँ तक मैंने बता दिया, तीन, तीन प्रश्न तक बता दिया। चौथा प्रश्न देखो क्या है। चौथा है कि दिए गए संस्कृत पद्यांश, अब तक हम लोग क्या देख रहे थे, गद्यांश, अब यह पद्यांश आ गया। दिए गए संस्कृत पद्यांश में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कीजिए। पाँच नंबर, दोनों में से कोई एक ही करना। देखो यहाँ बीच में अथवा दे रखा है, दोनों में से कोई एक ही करना, लेकिन मैं आपको दोनों बताऊँगा। देखो क्या है, मानो हित्वा प्रिय भवति क्रोध हित्वा न सोचती काम हित्वार्थवान भवति लोभ हित्वा सुखी भवेत। इसका पहले हम लोग संदर्भ सहित अनुवाद देखेंगे। प्रश्न नंबर क्या है, चौथा है, ठीक है। चलिए मैं प्रश्न नंबर चौथा आप लोगों को दिखाता हूँ, उसका हल आपको नोट करना है। चलिए नोट कीजिए, देखिए वही है प्रश्न नंबर देखो चौथा। प्रश्न नंबर चौथा संदर्भ पहले हम लोग लिखेंगे कि प्रस्तुत श्लोक हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड के जीवन सूत्राणु पाठ से उद्धृत है। मतलब जीवन सूत्राणु पाठ से यह पद्यांश लिया गया है संस्कृत वाला। फिर प्रसंग में लिखोगे कि इन श्लोकों में विभिन्न त्यागों के महत्व को दर्शाया गया है। तब जाके इसका अनुवाद करोगे। अनुवाद में लिखोगे कि यक्ष कहते हैं, यक्ष क्या कहते हैं कि मनुष्य क्या छोड़कर प्रिय हो जाता है, मनुष्य क्या छोड़कर शोक नहीं करता, मनुष्य क्या छोड़कर धनवान हो जाता है, मनुष्य क्या छोड़कर सुखी हो जाता है। यक्ष पूछते हैं युधिष्ठिर से। तब युधिष्ठिर ने जवाब दिया कि मनुष्य जो है अहंकार छोड़कर प्रिय हो जाता है, मनुष्य क्रोध छोड़कर शोक नहीं करता, मनुष्य इच्छा मतलब कामना को छोड़कर धनवान हो जाता है, मनुष्य लोभ को छोड़कर क्या हो जाता है, सुखी हो जाता है।
ठीक है, चौथा का हमने बता दिया। इसके बाद चौथा का अथवा भी दिया। देखो, सर्वे भवन्ति सुखिनम सर्वे संतु निरामया सर्वे भद्राणी पश्यन्तु माँ कश्चित् दुख भाग भवेत्। दिख रहा है ना, मैं एक बार बड़ा कर दूं क्या? देखो बड़ा कर दिया, दोनों का स्क्रीनशॉट ले लो ताकि आपको अच्छे से इसमें दिख रहा होगा। दोनों का ले लोगे तो आप लोगों को उतारने में अच्छा होगा, क्योंकि बहुत ही छोटा में टाइप करके उसने दिया है। ठीक है, इसके बाद देखो इसका आंसर लिखना था, आंसर लिखो, अथवा यहाँ पे डाल लेना, पहले संदर्भ लिखा जाता है इसका। लिखोगे कि प्रस्तुत श्लोक हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड में भारतीय संस्कृति पाठ से उद्धृत है, मतलब भारतीय संस्कृति चैप्टर से पद्यांश लिया गया है संस्कृत वाला। इसके बाद यहाँ प्रसंग डालोगे कि प्रस्तुत श्लोक श्लोकों में भारतीयों की मूल भावना पर प्रकाश डाला गया है। तब जाके यहाँ पे अनुवाद इसका लिखोगे कि सब सुखी हो, सर्वे भवन्ति सुखिनम, यही न था, सब सुखी हो, संतोष, सब रोग रहित हो, सब कल्याण को देखें अर्थात सभी का कल्याण हो, कोई भी दुख ना हो अर्थात कोई भी दुख का भागी न बने। ठीक है, उसका यह अनुवाद है, हिंदी अनुवाद बता दिया हमने। इसके बाद देखिए पांचवा प्रश्न, पांचवा प्रश्न मेरे प्यारे बच्चों, अपने पठित खंडकाव्य के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों में किसी एक का उत्तर दीजिए। और यह तीन नंबर का है, ये खंडकाव्य है मेरे प्यारे बच्चों। अब मैंने ऑलरेडी आप लोगों को बता चुका है कि खंडकाव्य का सोल्यूशन नहीं कराया जाता है, क्योंकि देखो मुक्ति दूत, ज्योति जवाहर, मेवाड़ मुकुट, अग्र पूजा, जय सुभाष, मातृभूमि, कर्ण, करमवीर, तुमुल, इतना सारा डिस्ट्रिक्ट वाइज आता है, जिला वाइज, हर एक जिले का अलग अलग खंड काव्य आता है। तो मैंने ऑलरेडी बता चुका है कि अपने किताब या क्वेश्चन बैंक में देख लेना कि आपके जिले में कौन सा खंड काव्य पूछा जाता है, वही याद करके जाना, वही लिखना, तीन नंबर मिल जाएगा। ठीक है, चलिए प्रश्न नंबर सिक्स। प्रश्न नंबर सिक्स है कि दिए गए लेखकों में से किसी एक का जीवन परिचय लिखते हुए उनकी एक प्रमुख रचना का उल्लेख कीजिए, पांच नंबर। मैंने ऑलरेडी हमेशा से बताता है कि वही आता है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जयशंकर प्रसाद, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, इन्हीं तीनों में से कोई एक करना होता है। मैं तो ऑलरेडी कभी से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ा रहा हूँ, हर एक बार बताता हूँ कि यही पूछा जाता है। अब मॉडल पेपर में भी देखो यही दिया है, मतलब ये फिक्स रहता है, तो जीवन परिचय याद तो होगा ही होगा, इसका क्या सोल्यूशन बताना है। इसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर सिक्स, दिए गए कवियों में से किसी एक का जीवन परिचय देते हुए उनकी एक प्रमुख रचना का उल्लेख कीजिए। रचना भूलना मत, रचना में दो नंबर मिलता है और जीवन परिचय में तीन नंबर मिलता है, मैंने बताया ऑलरेडी सब कुछ पहले। गोस्वामी तुलसीदास, सुमित्रानंद पंत, महाकवि सूरदास जी, इन्हीं तीनों में से किसी एक का लिखना है जीवन परिचय, तो यहाँ आपको दस नंबर मिल जाएंगे। इसके बाद सातवां देखो, सातवां का मैं हल बताऊंगा आप लोगों को कि अपनी पाठ्य पुस्तक में से कंठस्थ कोई एक श्लोक लिखिए जो इस प्रश्न पत्र में न आया हो, जो इस प्रश्न पत्र में न आया हो वही श्लोक आप लोगों को लिखना है। मैं दो आप लोगों को बता देता हूँ, ठीक है, वही दोनों याद कर लेना। जैसे यह है, बंधम मरणम वापी जयो वापी पराजया उभयत्र समो वीर वीर भाव ही वीरता। देखो प्रश्न सातवां का उत्तर बता रहा हूँ। एक है आप लोगों का जो कि इसी में आया था, सर्वे भवन्ति सुखिनम सर्वे संतु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुख भाग भवेत। दोनों याद कर लोगे तो दोनों में से कोई एक आप कर लोगे आसानी से, क्योंकि एक ही पूछा जाता है। इसके बाद यह प्रश्न नंबर आठवां, और प्रश्न नंबर आठवां है कि निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर संस्कृत में दीजिए। देखो मैं बड़ा करता हूँ, तो दो प्रश्नों का उत्तर संस्कृत में देना है, यहाँ से दो नंबर आप लोगों को क्लियर हो जाएगा। पहला है कि भारतीय संस्कृति मूलम किम अस्ति, तो देखो इसका आंसर कैसे लिखोगे, ठीक है, मैं सबका हल बताऊंगा आप लोगों को। देखो तो इसका आंसर देखो आठवां उत्तर क्या है आप लोगों का, आठवां, और आठवां का उत्तर देखो पहला क्या होगा, विश्वस्य अस्त्राट ईश्वर एक एव इति भारतीय संस्कृत मूलम अस्ति, यह आंसर होगा। स्क्रीनशॉट इसका ले लो। इसके बाद पहला तो हो गया, इसके बाद इधर आओ, दूसरा है कि पुरुराज क आसित, क्या है, पुरुराज क आसित, तो इसका आंसर आप लोग लिखोगे मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पे कि दूसरा वाला देखो पुरुराज एक भारत वीर आसित। इसके बाद देखो तीसरा है चंद्रशेखर क आसित, तो चंद्रशेखर क आसित, तो इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर यहाँ पे होगा तीसरा, चंद्रशेखर प्रसिद्ध क्रांतिकारी देशभक्त आसित। ठीक है, दिख रहा ना आप लोगों को। इसके बाद चौथा, वीर के न पूजते, तो वीर केन पूजते, तो वीर विन पूजते होता है, तो मालूम ही होगा आप लोगों को, वीर विन पूजते। चार, चारों को बता दिया, लेकिन करना क्या था, इसमें से दो ही करना था, लेकिन मैंने सबका सोल्यूशन बता रहा हूं आप लोगों को। इसके बाद देखो निबंध, निबंध मैं ऑलरेडी बता चुका हूं, लिखने का ट्रिक भी बता चुका हूं। निम्नलिखित में से किसी एक पर निबंध लिखिए। पर्यावरण एवं संरक्षण के उपाय, आतंकवाद कारण एवं निवारण, जनसंख्या लाभ, नारी शक्ति का ऑलरेडी मैं बता चुका हूं आप लोगों को, मेरे चैनल पे उपलब्ध होंगे सारे निबंध, चैनल पे मेरे सर्च करके देख लेना, सात नंबर में क्लियर हो जाएगा। अभी कल मैं प्रदूषण वाला डाला था, बोर्ड में प्रदूषण इसमें तो नहीं दिया है, लेकिन बोर्ड में प्रदूषण दे देता है। और पर्यावरण के अंदर क्या आएगा, पर्यावरण के संरक्षण एवं उपाय, तो प्रदूषण ही तो है एक प्रकार का, तो प्रदूषण पे अभी कल का ही वीडियो मैंने डाला है, जाके आप देख सकते हो, ठीक है, इसलिए मैं इसका सोल्यूशन नहीं बताया हूँ। दसवां आता है पत्र लेखन। पत्र लेखन कितने नंबर के? चार नंबर के पत्र लेखन है मेरे प्यारे बच्चों। दिया है कि अपनी विशेष रुचियों का उल्लेख करते हुए अपने मित्र को एक पत्र लिखिए। अगर ये नहीं कर पाते हो तो अथवा करके एक और दिया है कि उत्तर मध्य रेलवे को एक शिकायती पत्र लिखे जिसमें टिकट निरीक्षक द्वारा किए गए अभद्र व्यवहार का उल्लेख हो। मैं पहला वाला बता देता हूं क्योंकि इसमें सेम वही होता है, बस बनावटी वही होता है, बाकी कंडीशन अपना कोई भी बना के लिख सकते हो, बस ऊपर का लाइन देखा जाता है और नीचे का देखा जाता है किस प्रकार आप अरेंज किए हो। तो क्या है कि अपनी विशेष रुचियां, कोई भी रुचि आ चाहे आप जर्नी करके आ रहे हो, चाहे क्रिकेट खेलने में रुचि, किसी भी प्रकार की रुचि है, अपने मित्र को कैसे पत्र लिख के उसको अपना खुशखबरी बताओगे। तो देखो मैंने यहाँ पे लिख के लेके ऑलरेडी एक बता देता हूँ किस प्रकार लिखना है, बाकी आप फिर अपने भाषा में लिख लेना। पहली बात कि उसका एड्रेस लिखो, दिनांक लिखो, एड्रेस उसका दिनांक ऊपर लिखना है। फिर लिखना है, प्रिय मित्र मोहन, पर्यटन स्थल की यात्रा पूरी करके आने पर तुम्हारा पत्र मिला, समाचार पाकर खुशी हुई। यह बताते हुए खुशी हो रही है कि हमारी आगरा की यात्रा बहुत मनोरंजक और ज्ञानवर्धक रही। आगरा में मुझे ताजमहल की सुंदरता मनमोहक लगी, जिसमें कि चांदनी रात में इसकी सुंदरता देखते ही बनती है, मतलब देखते ही बनती है।
वह मुमताज महल की स्मृति में शाहजहां द्वारा बनवाया गया है। यह संगमरमर का बना हुआ है और इसके किनारे यमुना नदी बहती है। संगमरमर के विशाल चबूतरे पर इसका निर्माण किया गया है। चबूतरे के चारों कोनों पर चार गगनचुंबी मीनारें हैं और इस विशाल भवन के बीचों बीच शाहजहां और मुमताज की क्या है, कब्र है। पूर्णिमा की चांदनी रात में महल के सौंदर्य को और महल की शिल्पकारी देखकर इसके कारीगरों की प्रशंसा किए बिना नहीं रहा जाता। और मित्र, इस बार उम्मीद करता हूं कि तुम अपने माता पिता के साथ, अपने माता पिता के साथ इसे, इसके सौंदर्य को अवश्य देखने जाओगे, तभी मेरे इस आनंद का अनुभव कर सकोगे। माताजी और पिताजी को प्रणाम करना। तुम्हारा मित्र तुम्हारे अगले पत्र का इंतजार रहेगा। तुम्हारा दोस्त क्या, श्याम। तुम्हारा दोस्त श्याम, यहाँ नाम लिख देना। तो देखो बस यही होता है पत्र लेखन का तरीका, बस इसी में सारा दुनिया का कोई भी पत्र लेखन लिख पाओगे। शुरू का बस स्टार्टिंग लिख देना, बाकी बीच में अपने बना के लिख देना।